जब दही चूड़ा सनाता है तो उसको बार बार उलट पुलट करना पड़ता है, और एक बार जब दही चूड़ा सही से सना जाए तब इतना खाने में मजा आता है कि आपका पड़ोसी आपको देखकर जल जाएगा। बिहार की राजनीति में दही और चूड़ा का मतलब आपसे बेहतर और कौन समझेगा। दही मतलब यादव जी, चूड़ा मतलब भूमिहार जी। और दही चूड़ा का कॉम्बिनेशन ऐसा चला कि देखिए एक भूमिहार मंत्री बनाए गए, लेकिन वो तो अब इस्तीफा देकर जा चुके हैं। लेकिन उनके इस्तीफा देने के बाद जब गजब गजब रिएक्शन आने लगे तब खबर बनाना पड़ता है। खबर के जो रचयिता है वो है आशुतोष जी। आशुतोष जी आरजेजेपी वाले, राष्ट्रीय जनजन पार्टी वाले, और उन्होंने Facebook पर एक बहुत कायदे भरा पोस्ट लिखा है, जिस पोस्ट में उन्होंने भाजपा को गजब से लपेटे में लिया है, Tejashwi यादव का समर्थन किया है और लिखा है कि कई लोगों को दही और चूड़ा के कॉम्बिनेशन से इतना दिक्कत है कि वो लोग तो मकर संक्रांति में भी दही चूड़ा नहीं खाएंगे। उसके बाद आशुतोष कुमार लिखते हैं कि दही चूड़ा जिसको नहीं खाना है वो मत खाए। और उसके बाद आशुतोष कुमार एक कॉन्सेप्ट बताते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है आशुतोष कुमार का कि देखिए दही चूड़ा को सानने में, दही चूड़ा को फेंटने में समय लगता है, लेकिन एक बार अगर दही चूड़ा बढ़िया से फेंटा जाए तो खाकर एकदम मजा आ जाता है। उसके बाद आशुतोष कुमार कहते हैं कि सबसे ज्यादा दिक्कत तो उस आदमी को है जिसकी सारी कुर्सियां चली गई हैं। वो लिखते हैं कि देखिए हमारी तो एक कुर्सी और दो कुर्सी आती जाती रहेगी, लेकिन दिक्कत असली उसको हो रहा है जिसकी सारी कुर्सी चली गई है। और सारी कुर्सी किसकी गई है ये आपको और हमको दोनों को पता है। सारी कुर्सी गई है भाजपा की। आशुतोष कुमार भाजपा पर सीधा सीधा तंज कसते हैं। वो आगे लिखते हैं कि जैसा भाजपा का रवैया है, लगता नहीं है कि वो इर्द गिर्द भी सत्ता के कुछ दिनों आने वाले हैं, और इसका मतलब यही है कि अब वो लोग बौखला कर कुछ कुछ आरोप लगा रहे हैं। मिला जुलाकर आशुतोष कुमार का ये Facebook पोस्ट सिर्फ यादव और भूमिहार के एकता पर है। आशुतोष कुमार ये कहना चाहते हैं कि दही चूड़ा को लोग पसंद नहीं कर रहे हैं और जानबूझकर दही चूड़ा को बदनाम करने की साजिश की जा रही है। अभी आपके स्क्रीन पर वो पोस्ट दिख रहा होगा और हम आपको एग्जैक्टली पढ़कर सुना भी दे रहे हैं। आशुतोष जी लिखते हैं कि कुछ लोगों को चूड़ा दही हजम नहीं हो रहा है। चूड़ा दही का नाम सुनते ही ऐसे भड़क जाते हैं जैसे लाल लंगोट देखकर सांड भड़कता है। अरे भाई नहीं हजम हो रहा है तो मत खाओ, हम तो कहेंगे कि मकर संक्रांति के दिन भी इससे दूरी बनाए रखो, कहें कि हाजमा खराब हो चुका है आपका। अरे महाराज अलबलाइए नहीं, तनिक धीरज रखिए, अभी तो खेल चलुए हुआ है, अभी लंबा खेलना है, एक दो कुर्सियां आती जाती रहेंगी, इसकी चिंता छोड़िए, चिंता उनकी कीजिए जिनकी सारी की सारी कुर्सियां चली गई हैं। और फिलहाल जो उनका रवैया है उससे लगता नहीं है कि भविष्य में बिहार की कुर्सी के इर्द गिर्द भी ये लोग भटक पाएंगे। उसके बाद आशुतोष जी लिखते हैं कि जब चूड़ा दही सनाता है तो कई बार उलट पुलट करना होता है। और उसके बाद वो लिखते हैं कि जब बढ़िया से फेंटा जाएगा तो खाने में ऐसा मजा आएगा कि देख पड़ोसी जल मरे। तनी बर्दाश्त वाला गोली खाइए, सब आप ही समझ बूझ जाएंगे। तो हम का दस साल से बिहार में ओल थोड़ी उखाड़ रहे हैं। मतलब ये कि आशुतोष कुमार ये बता रहे हैं कि देखिए जब दही चूड़ा को साना जाता है तो उसको उल्टा पुल्टा करना होता है, मतलब अभी उल्टा किया गया है इसीलिए कार्तिकेय सिंह को इस्तीफा दे देना पड़ा है। लेकिन आशुतोष कुमार को इस बात का पूरा भरोसा है कि जिस दिन दही चूड़ा बढ़िया से फेंटा गया उस दिन यादव और भूमिहार का कॉम्बिनेशन बिहार की राजनीति में ऐसा बनेगा जो बेजोड़ हो जाएगा। और आशुतोष कुमार इशारों इशारों में भाजपा वालों पर यह भी कहते हैं कि जैसा रवैया उनका दिख रहा है वैसे लगता नहीं है कि वो लोग भविष्य में भी बिहार में सत्ता में आने वाले हैं। बहरहाल दही चूड़ा के कॉम्बिनेशन को लेकर Tejashwi यादव भी कई बार बयान दे चुके हैं। एक बार तो ज्ञान भवन में उन्होंने कहा था कि देखिए दही चूड़ा फेटाने में टाइम लगता है और जिस दिन फेटा जाएगा उस दिन मजा आ जाएगा। और आज उसी बात को आरजेडीपी के नेता और भूमिहारों के नेता आशुतोष कुमार यही कह रहे हैं कि भूमिहारों को डरने की जरूरत नहीं है, आप लोग को समझ नहीं है, एक आध दो सीट इधर उधर होते रहता है, लेकिन असलियत यह है कि भाजपा जो भूमिहार को बंधुआ मजदूर समझ ली थी अब उसको सत्ता से हम लोग हटा चुके हैं और जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। बहरहाल कार्तिकेय सिंह के इस्तीफा देने के बाद यह सवाल उठ रहा है कि अब कोई भूमिहार मंत्री बनेगा कि नहीं, और इसी को लेकर आशुतोष कुमार ने तेजस्वी यादव के समर्थन में यह पोस्ट किया है। अब बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।